थम जाता है हर तूफान, बवंडर भी रुक जाते हैं, और अगर हौसलों में हो जान तो पर्वत भी झुक जाते हैं। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। आज कुछ हम अलग करने वाले हैं। हजारों सैकड़ों लाखों बच्चों का सवाल है कि भाग विधि से वर्गमूल कैसे होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको ये रटाया जाता है कि भैया चचा बाबू मेरे रट लो कि अंडर रूट टू का जो वर्गमूल है 1.414 होता है, अंडर रूट फाइव का जो है यानी पाँच का जो वर्गमूल है वो 2.236 होता है, ऐसे सात का रटाया जाता है, है ना। आज हम आपको बताएंगे कि रटने वाली जो कला है उसको छोड़ दीजिए, आप प्यार से समझ लीजिए कि होता कैसे है, क्यों होता है। जैसे अगर आपसे अंडर रूट फोर का बोला जाए तो आप मुंह बंद करके फटाफट बोल दोगे कि दो आएगा, सबको पता है। मुंह बंद करके कैसे बोलोगे जानते हो कि नहीं? बताएंगे देखो, नौ का, सोलह का, छत्तीस का, पच्चीस का आप फट से बता लेते हो। क्यों? क्योंकि ये पूर्ण वर्ग संख्याएं हैं, परफेक्ट स्क्वायर नंबर। बट ये भैया ये पूर्ण वर्ग नहीं है, इनका वर्गमूल निकालना इतना आसान नहीं होता है। तो इनकी एक प्रक्रिया होती है, वो मैं बताऊंगा। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा अगर आपको सीखना है तो। अगर नहीं सीखना, वैसे हौके मौके से आ गए थे धोखे से, तो चले जाओ, पहले निवेदन है, देखना तो पूरा देखना। चलिए, जिससे पूरी बात समझ में आए ना। कहते हैं अधूरा ज्ञान बड़ा खतरनाक होता है जनाब, तो खतूरा मतलब क्या बोलते हैं, अधूरा काहे को लोगे, पूरा लीजिए। इन दोनों को मैं अगले पेज पे करूंगा, यहां पर मैं सिर्फ और सिर्फ पहला अंडर रूट दो वाला। देखिए साथी मेरे, इनका वर्गमूल करने का एक तरीका होता है। सबसे पहले ऐसे एक लाइन खींचते हैं। लाइन खींचने के बाद क्या करते हैं पता है आपको? उस लाइन के नीचे वो नंबर लिखते हैं वैसे प्यार से। अब चूंकि इसका दशमलव का जो हमें मतलब मान है वो तीन अंक तक ले जाना है। जैसे अभी आपने देखा था one point four one four था ना, तो दशमलव के तीन अंक तक है ये, एक दो तीन दशमलव के बाद। इसे चाहें तो हम और आगे भी ले जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तीन अंक तक ले जाना है। तो हम यहाँ दशमलव लगा के जीरो जीरो के तीन जोड़े बनाएंगे ऐसे। मेरी बातें सभी को समझ में आ रही ना? बढ़िया है, मस्त है। चलो, आज मैं किसी का कोई कमेंट नहीं पढ़ूंगा, प्यार से देखिए, डाउट होगा कमेंट करना बाद में, पढ़ाने के बाद। चलो ठीक है, आइए। इतना समझ में आया? ये पहला स्टेप हो गया। इतना कर लिया तो आपका एक स्टेप खत्म हो गया। अब क्या करेंगे, अब बहुत ही अच्छा वाला इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको मगर प्यार से देखना, एकदम पूरा दिल लगा के, उतना दिल लगाना जितना उससे लगाए थे जो, समझ गए ना। चलो अब इसमें भाग ले कैसे जाते हैं वो देखना। जो बचपन में हम ऐसे करे थे ना, बचपन वाला ये तीन पचे पंद्रह, ऐसे नहीं करते हैं उसमें, उसमें ऐसे नहीं होता, उसमें थोड़ा अलग होता है।
साथी मेरे, इसमें हम ऐसे भाग ले जाते हैं। अगर दो बार ले जाएँगे तो हम पहले दो यहाँ भी लिखेंगे और यहाँ भी लिखेंगे, ऐसे करते हैं, समझना। इनका आपस में ऐसे गुणा करते हैं पहले, मल्टीपल, तो दो दूना चार यहाँ लिखते हैं। बताओ ये सही बैठ रहा है? नहीं, दो से चार सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, बहुत ज़्यादा हो गया, डबल हो गया, तो दो बार नहीं जाएगा फिर ये, तो फिर ये एक बार जाएगा। इसका मतलब एक बार जाएगा तो फिर ऊपर भी एक ले जाओ, यहाँ भी एक ले जाओ, लेकिन यहाँ ऐसे ले जाना, ये याद रहे, ठीक है। इनका मल्टीपल करके ही बनाते हैं, वन वन जा वन, तो यहाँ पे वन लिखेंगे, इनको घटाएँगे आपस में, याद रखना, तो ये एक आएगा, दो में से एक घट जाएगा ना। और ये सिर्फ और सिर्फ गुणा किया गया था उधर लिखने के लिए, बाकी इधर इसको जोड़ के लिखा जाता है, तो याद रखना ये दो होगा। यहाँ एक और भी सावधानी बरतना है, वो क्या है कि इस दो को जैसे मैं लिखा ऐसे ही लिखना है, आपको कभी भी इसको ऐसे नहीं लिखना है, मतलब इधर एक जगह छोड़ के लिखना है साइड में कि एक अंक लिखा जा सके। कहोगे काहे को, किसके लिए छोड़ेंगे, अभी दिख जाएगा आगे देखिए। अब साथ ही मेरे दशमलव के जो राइट साइड नंबर थे उनका हिसाब खत्म हो चुका है। अब हमें दशमलव के उस साइड से भी लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो आ गया। अगर इसमें हम भाग ले जाएँ एक बार तो देखो कैसा स्ट्रक्चर बनेगा। एक बार भाग ले जाने का मतलब क्या है, देखो यहाँ समझो, थोड़ा कलर बदल देता हूँ। एक बार ले जाने का मतलब ये ऐसे बनेगा, ठीक है। तो ये वन वन जा वन, यानी ये ट्वेंटी वन आएगा। अब एक में से इक्कीस कैसे घटेगा, कोनो बन ही नहीं रहा सिस्टम, तो ये मतलब सही नहीं है, ऐसा नहीं होगा। फिर क्या करेंगे, फिर हम दशमलव के उस साइड का एक जोड़ा यहाँ उतारेंगे, ठीक है। अब दशमलव के उस साइड का नंबर ले रहे हो तो यहाँ दशमलव बढ़ा लो चुपचाप। अब आप देखो कितनी बार जाएगा, अगर एक बार ले जाओगे तो इक्कीस जाएगा, ट्वेंटी वन आएगा, अभी देख ही लिया, एक बार नहीं ले जाएँगे। अब हम इस दो का ट्राई करते हैं, दस में कितनी बार जाएगा, जरा सोच के बताओ। तो दो का भाग दस में पांच बार जाएगा, पांच बार ना, चलो पांच बार ट्राई कर लेते हैं। साथ ही मेरे अगर पांच बार करोगे तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होगा, जो कि ज़्यादा हो जाएगा। तो ज़्यादा हो जा रहा है तो एक कम कर लो, फिर क्या दिक्कत है, ऐसे ट्राई करते हैं। तो ये चार बार जाएगा, ऊपर भी चार लिख देना, भूलना नहीं। तो चार चौक सोलह और चार दूना आठ एक नौ, ठीक है। इनको घटा लीजिए, इधर कितना आएगा चार, इनको इधर जोड़िए और इधर एक जगह छोड़ के लिखना, चार चार आठ और एक ये दो, इनको जोड़ते हैं, ठीक है, बढ़िया। अब क्या करोगे, अब साथी मेरे ऊपर का एक जोड़ा और उतार लो, ये जोड़ा फिनिश हो गया, दूसरा जोड़ा।
अब इसमें भाग कितनी बार जाएगा जरा सोचो सोचो जरा सोचो। पहले दो का भाग दो में ट्राई करो, सॉरी चार में, तो दो बार जाएगा। तो जरा दो बार ट्राई कर लेते हैं। दो बार ले जाने का मतलब ऐसे, देखिए थोड़ा कलर बदलता हूँ। दो बार भाग ले जाने का मतलब ये ये, ठीक है। तो दो दूना चार और दो अठे सोलह, हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच। देखो ज़्यादा हो जा रहा है, पाँच सौ छा चौंसठ, नहीं बैठ नहीं रहा है, तो दो बार नहीं जाएगा ये, तो कितनी बार जाएगा बाबू? इनको थोड़ा सा जगह और दो भैया सकेतन समध्यान ना करें ये, तो एक बार जाएगा। वन टाइम ले जाओगे आप, इनका गुणा करोगे तो दो सौ इक्यासी आएगा। बढ़िया, ऊपर भी वन लिख दीजिए। देखिए मेरा कईयों कलर में आ रहा है ना, इनको जोड़िए, एक एक दो आठ और ये दो, इनको घटाइए इधर, दस में से एक गया नौ, नौ में से आठ गया एक, इसमें से एक उधार गया था तीन, तीन में से दो गया एक, एक सौ उन्नीस। दशमलव के दो अंक तक हो चुका है, हमें दशमलव के तीन अंक तक ले जाना है, तो हम अपना प्रक्रिया जारी रखेंगे। अभी हमारा एक जोड़ा ऊपर बचा है, इनको थोड़ा छोटा कर लेंगे जिससे आपको दिखे पूरा एक में आ जाए। बढ़िया है, चलें आगे, चलो ओके भैया, चलो मेरे बाबू आओ, चलो आगे आगे चलो चलो चलो। आ, इनसे किसी को कोई आपत्ति नहीं, रहने दो ऐसे। आइए, तो मैं चलता हूं फिर से सफेद में। अब ऊपर से दो जोड़ा मैंने ऑलरेडी उतार लिया दो जगह, अब तीसर का जोड़ा उतार लिया लास्ट वाला, इसके बाद अब कोई जोड़ा ऊपर नहीं बच रहा है। अब इसमें भाग अगर हम दो बार ले जाएं, नहीं काहे दो बार ले जाएं, पहले हम ट्राई करते हैं। हम दो का भाग ट्राई करेंगे पहले ग्यारह में, कितनी बार जाएगा? दो का भाग एक में ट्राई करोगे नहीं। अगर ये देखो तीन अंक का है वो पांच अंक का है, तो आप क्या करोगे, इसका एक अंक से दो अंक में ट्राई करोगे, तो पांच बार लगभग बन रहा है ना, दो पंचे दस। तो पांच बार ले जाके देखो पहले, पांच बार ज्यादा हो जाएगा वैसे, ये चार बार जाएगा, पांच बार ले जाके देख लेना अपना, ज्यादा हो जाएगा, बट चार बार जाएगा। अनुभव रहा मेरा इसलिए बोल रहा हूँ। हम्म, अभी यहाँ आंसर भी लिखा था। तो चार चौक सोलह, हासिल एक, चार दूना आठ एक नौ, और चार अठे बत्तीस का दो हासिल तीन, चार दूना आठ तीन ग्यारह। देखो ग्यारह हजार दो सौ छियानवे लगभग में सही बैठ रहा है। अगर आप पांच बार ले जाओगे काफी ज्यादा हो जाएगा। इनको जोड़ लीजिए, चार चार आठ, इधर ये दो और ये आठ और ये दो, ठीक है मेरे भैया। चार बार ले गए हो, ऊपर भी फोर लिख दो तुरंत।
ठीक है, इनको घटा लीजिए, दस में से छः गया चार, और ये नौ, नौ में से नौ सब्ट्रैक्ट करोगे जीरो, ये आठ बचा है, आठ में से दो गया छः, और ये सब खत्म जीरो। इनको यहीं पे छोड़ दीजिए। ये आपका था क्या, भाग विधि से वर्गमूल अंडर रूट दो का। सभी को समझ में आया? किसी को कोई दिक्कत आपत्ति नहीं ना? कमेंट करके बता दीजिए। आगे समझ में? आप पूरे दावे के साथ लिख सकते हो कि 1.414 होता है, मैंने देखा है कैसे होता है। वीडियो को लाइक जरूर करें और दोस्तों को शेयर करें। इस तरीके की वीडियो आपको daily PVRstudy Allahabad channel पर रात 9 बजे मिलती है, जिसमें live class भी होती है, वीडियो भी मिलती है, जैसे सिचुएशन होती है टाइम के अकॉर्डिंग वैसे होता है। फिलहाल अपने विचार कमेंट करिएगा। और हाँ, अगर आप डेली हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं ना, वो भी फ्री और कंप्लीट कोर्स अच्छे से, तो हमें टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको कमेंट में मिल जाएगी। नहीं मिलती है तो नीचे नंबर चल रहा है, उस पर संपर्क करिए, मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को अपने साथियों को भेज देना, शेयर कर देना, जिससे कि वो भी देख पाएँ और हम आपके लिए कुछ बेहतर कर पाएँ।